नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक है भगवान नारायण नाम का चमत्कार। ये एक सत्य घटना है। कुछ वर्ष पहले मेरे पास एक सज्जन व्यक्ति आए। बातचीत के ही सिलसिले में उन्होंने मुझे अपना कष्ट सुनाया। वे बोले, कुछ वर्षों से मेरे ऊपर कोर्ट केस चल रहा है। यद्यपि मेरा कोई दोष नहीं है, फिर भी मेरी किस्मत का तो कोई दोष है ही, जो लाख प्रयत्न करने के बाद भी छुटकारा नहीं होता है। मैं 1 लाख रुपए भी देने को तैयार हूँ, जिससे मेरी पेशी रुक जाए। मैं बहुत परेशान हो गया हूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूँ। यह सुनकर मेरे मन में कल्याण में पड़ी हुई उस सत्य घटना का स्मरण हो आया, जिसे पूज्य श्री भाई जी को पूज्य पंडित श्री मालवीय जी ने बताया था कि वह अमूल्य वस्तु नारायण नारायण का स्मरण है। मैंने कहा, देखो भाई, यदि तुम्हें विश्वास हो तो एक अत्यंत सरल उपाय मैं बताऊं। आशा है भगवत कृपा से तेरी पेशी निलंबित हो जाएगी। वे शीघ्र बोले, बताइए। मैंने कहा, इस बार जब तुम्हारी पेशी हो तब तुम नारायण नारायण कहते हुए कोर्ट में जाना। उसने उस बात को स्वीकार किया और ऐसा ही किया। आश्चर्य ही नहीं, वरन महान आचमन का जाप करते हुए कोर्ट में गया तो जज ने निर्दोष बताकर उसकी छुट्टी कर दी। उसकी प्रसन्नता की सीमा न रही। फिर बाद में जब वह मुझसे मिला तो मैंने पूछा कि इसका क्या हुआ। वह बोला, महाराज क्या बताऊं, चमत्कार हो गया। आपके कथन अनुसार मैं नारायण नारायण कहकर कोर्ट में गया, जज साहब ने निर्दोष कहकर केस खारिज कर दिया। जिस काम के लिए मैं इतने दिनों से परेशान था, वर्षों दौड़ धूप करता रहा, कई वकील बदले, लाखों खर्च किया, इसके बावजूद कुछ भी न हुआ, परंतु नारायण के नाम ने मेरा तत्काल उद्धार कर दिया। अब तो मैं कहीं भी यात्रा के लिए जाता हूँ, दुकान पर जाता हूँ या गाड़ी में या कार में बैठता हूँ या कोई भी कार्य शुरू करता हूँ तो उसके पूर्व इस महामंत्र का जाप अवश्य करता हूँ। मेरे घर में सभी सदस्यों को नारायण मंत्र पर पूरा भरोसा हो गया है। मेरी छोटी सी पोती, जिसकी उम्र 1 वर्ष की है, अभी वह स्पष्ट बोल भी नहीं पाती है, तो भी नान नान कहकर मुस्कुराती है, बड़ी प्यारी लगती है। तो दोस्तों, बोलिए नारायण नाम की जय। दोस्तों, ये एक सच्ची कहानी है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। चलिए तो मिलते हैं ऐसी ही एक सत्य और रोचक घटना के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम। धन्यवाद।